नमस्कार साथियों, गौरव ज्ञान धारा में आपका स्वागत है और स्कूल व्याख्याता के इस बैच में फिर से आपका स्वागत है। क्योंकि आप सभी जानते हो कि अपना बैच जो है वो रेगुलर चल रहा था स्कूल व्याख्याता का, और बीच में एक खबर आती है कि सेकंड ग्रेड जीके का पेपर निरस्त किया जाता है, फिर से होगा, तो अपन ने जीके की, वो भी अपने भाई है, वो भी अपने बंधु है, तो उनके लिए रिवीजन क्लासेस शुरू की। इस दरमियान मेरे टाइम मैनेज करना बहुत मुश्किल हो जाता है, लेकिन फिर भी क्या है, अपन ने इस स्कूल व्याख्याता की क्लासेस को थोड़ा सा ब्रेक दिया था। अब चूंकि बहुत जल्द आपके स्कूल व्याख्याता की वैकेंसी भी आने वाली है, अपन इस क्लासेस को फिर से कंटिन्यू कर रहे हैं। इससे पहले 40 क्लासेस मैं दे चुका हूं, तो जो विद्यार्थी नए हैं या पहली बार GGD पर आए हैं, तो एक तो ये बता दूं कि यहाँ पे जितनी भी क्लासेज आती है, मेरी कोई भी क्लासेज ऐप पर नहीं है, जितनी भी क्लासेज है वो सारी यूट्यूब पर है। 1100 से अधिक वीडियो यूट्यूब पर डाले हुए हैं, जिनमें मैंने बहुत सारी भर्ती और बहुत सारी परीक्षाओं से संबंधित पढ़ाए हैं और सिलेक्शन भी दिए हैं। ठीक है, रही बात कि स्कूल व्याख्याता के बैच की, तो हिस्ट्री में जीके की करवा चुका हूं। ठीक है, राजस्थान की अभी हिस्ट्री की क्लासेस अपनी चल रही है, फिर इसके बाद में ज्योग्राफी की भी लेंगे। मतलब पूरा बैच जो है आपको यूट्यूब पर क्रम वाइज मिलेगा। क्रम वाइज से समझ रहे हो, ये देखो ये इकतालीसवीं क्लास है, चालीस क्लासेस इससे पहले मैं आपको दे चुका हूं। ठीक है, यदि जो नए विद्यार्थी है उनको बता दूं कि आपको वो क्लासेस कहां से और कैसे मिलेगी, कुछ भी करने की आवश्यकता नहीं है। जैसा कि आप देख पा रहे हो कि पूरा यहाँ पे लगभग लगभग चार लाख विद्यार्थियों का ये विश्वास है। तो देखो ये पूरा ही बैच जो है आपके फ्री रहने वाला है। चाहे आप देखो इच्छा आपकी, आप चाहो तो आपको संतुष्टि यदि पेड कोर्स से ही हो वो बात अलग है, बाकी यूट्यूब पर हर क्लास देना यानी कि पेड कोर्स से बेहतर ही देनी पड़ती है, तभी जो है यहाँ पे, क्योंकि सीधा खुला आकलन होता है, सीधी सी बात है ना, तो यहाँ पे तो बेस्ट ही देना पड़ता है। तो यहाँ हर क्लास में एफर्ट देना पड़ता है। पेड में तो क्या गिने चुने लोग होते हैं तो क्या है चल जाता है, लेकिन यहाँ पे हर क्लास परखी जाती है, तो निश्चित रूप से बेस्ट ही दिया जाता है। आप लोगों को पीछे की क्लासेस कैसे मिलेगी, तो देखो आप लोग जैसे ही सर्च करते हो गौरव ज्ञान धारा, यहाँ पे ये क्लास देख रहे हो तो चैनल तो पता चल ही गया। जब सर्च करते हो ये आपको होम पेज मिलता है गौरव ज्ञान धारा का, ठीक है, यूट्यूब का, जो आप देख लेना। फिर देखो यहाँ पे ये प्लेलिस्ट दिखती है आपको, प्लेलिस्ट का ऑप्शन दिखता है, ठीक है। इस प्लेलिस्ट के ऑप्शन पर जाओगे तब आपको क्या है ये क्लास की प्लेलिस्ट मिलेगी। अब इन प्लेलिस्ट में जाओगे तो जीके की जैसे आपको क्लासेस देखनी है तो ये देख पा रहे हो आप यहाँ पे इकतालीस वीडियो बता रहे हैं, एक सिलेबस एनालिसिस का है, बाकी चालीस क्लासें हैं, ठीक है। तो ये यहाँ पे इसके अंदर सारी जीके की क्लासेस दी हुई है आप लोगों को। दूसरी चीज की साइंस की फर्स्ट ग्रेड की साइंस की भी क्लासेस आप लोगों को दे रखी, साइंस की देखनी है, जीके के अंदर जो साइंस पूछी जाती है, मैं पूरा जीके ही करवा रहा हूँ, सब्जेक्ट की नहीं, ठीक है ना। जीके के अंदर जो साइंस पूछी जाती है वो यहाँ से देखनी है आपको। हिंदी की जो क्लासेस पूछी जाती है वो यहाँ से देखनी है, ठीक है। नरेंद्र दान चारण सर ने करवा रखी है, यहाँ पे नरेंद्र सिंह जी भाटी ने इंग्लिश की करवा रखी है। अभी हिंदी और इंग्लिश की क्लासेस अपन ने कुछ समय के लिए रोक रोकी है और रोक के रखेंगे, क्योंकि सेकंड ग्रेड की रिवीजन क्लासेस के उसके चक्कर में ये हो नहीं पाती है, इतनी रेगुलर नहीं हो पाती, हमारी भी रेगुलरिटी नहीं रहती है और विद्यार्थी भी इतनी रेगुलरिटी नहीं रख पाते हैं, इसलिए इनको रोकिए। जैसे ही वरिष्ठ अध्यापक का एग्जाम जीके वाला हो जाएगा इनको भी कंटिन्यू करेंगे। फिर ये पूरी होने के बाद में आपके गणित, रीजनिंग वगैरह जितना भी जीके का जो भी सिलेबस है वो पूरा भी करवाया जाएगा, उसका रिवीजन भी करवाया जाएगा, ठीक है। और इनकी अभ्यास सीरीज भी दे रखी है, वो GGD ऐप पर दे रखी है, ठीक है ना, वो आप सब जानते हो। तो ये पुरानी क्लासेज आपको यहाँ से नोट्स मेकिंग पैटर्न पे बेस्ट मिल जाएगी, ये देख लेना, जिन्होंने नहीं देखी वहां से शुरू से देखनी शुरू करें, ठीक है। आज जो है ये कुछ गैप के बाद में आई है, तो इसलिए थोड़ी सी क्या अपनी चर्चा हो गई, तो ये क्लास सामान्य क्लास से थोड़ी सी चर्चा के हिसाब से थोड़ा सा आपको लगेगा कि हाँ इसमें तो बातें हो रही है, वो है, बाकी बात वगैरह ऐसे अपने बातें करने कोई जरूरी नहीं है, ठीक है नहीं। तो अपन जो है क्लास पे ही फोकस रहेंगे, ठीक है। तो ये जितने, क्योंकि नए विद्यार्थी काफी सारे देखते हैं तो उनको बार बार कहीं ना कहीं पूछना पड़ता है, तो मैं खुद ही यहां से बता देता हूं। अच्छा, आज की जो क्लास है अपनी वो राजस्थान के एकीकरण से संबंधित है। किसान आंदोलन मैंने पढ़ा दिया, ठीक है, और जनजातीय आंदोलन, किसान आंदोलन वहां पढ़ चुके थे अपन, ठीक है, प्रजामंडल वगैरह वो सारे पढ़ा दिए। आज पढ़ेंगे अपन राजस्थान का एकीकरण, ठीक है। एकीकरण अपन दो पार्ट में पढ़ेंगे। वैसे एकीकरण राजस्थान का हुआ सात चरणों में, अपन इसको पढ़ लेंगे दो चरणों के अंदर, ठीक है। तो आज की क्लास को करते हैं शुरू, ठीक है। चलिए, मैं वैसे आपको याद करवा दूंगा, ये बात तो पक्की है। ये जो नक्शा आप देख पा रहे हो ये राजपूताना का नक्शा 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 है, राजस्थान का नहीं, राजपूताना का, क्योंकि पहले नाम क्या था, राजपूताना। राजस्थान अस्तित्व में बाद में आएगा, अपन इस एकीकरण की प्रक्रिया को आगे बढ़ाएंगे तब राजस्थान अस्तित्व में आएगा। देखो अब क्या था, पहले 1942 के अंदर क्रिप्स मिशन आया था और 1946 में एक मिशन आया था जिसका नाम था कैबिनेट मिशन। 1946 कैबिनेट मिशन आया। अब कैबिनेट मिशन आता है, कैबिनेट मिशन यही चीज देखने आया है कि भाई उत्तरदायी शासन के लिए ये जिम्मेदार है या नहीं है, या किस तरीके से ये शासन चलाएंगे, तो इसने भाई वही पूरी रूपरेखा ढांचा वही दिया था, ठीक है। अब कैबिनेट मिशन के अनुसार जो इसकी अनुशंसा थी उसके अनुसार ये था कि जो बड़े स्टेट है वो अपना स्वतंत्र अस्तित्व रख सकते हैं, बाकी छोटे जो रियासतें हैं उनको किसी न किसी बड़े स्टेट के साथ में मिलना होगा, बड़ी रियासत के साथ मिलना होगा। यदि उनकी शर्तों पर देखें तो अपने यहाँ के जो बड़े बड़े थे, जैसे कि मारवाड़ कह दो आप, जिसे जोधपुर कहते हैं, मेवाड़, बीकानेर, कोटा, ये चार पांच ही बड़े थे जो अपना स्वतंत्र अस्तित्व रख सकते थे, ठीक है। उसके लिए एक करोड़ तो वार्षिक आय होनी जरूरी थी और दस लाख की जनसंख्या होनी जरूरी थी, ये मतलब मिनिमम शर्त थी।
अब ये सभी पूरी नहीं करते थे, तो रियासतों के सभी के अंदर जो है अफरा तफरी थोड़ी सी मची हुई थी। ये एकीकरण का, क्योंकि भारत में उस समय देखी जाए तो पांच सौ पैंसठ रियासतें थी। आप लोगों ने पढ़ा जैसे पांच सौ बासठ के सरम, तो पांच सौ बासठ पढ़ते हैं, तीन को बाद में मिलाया गया था अलग अलग कार्रवाई से, ठीक है ना, वो मैं पढ़ा चुका हूं एक बार, ठीक है। तो टोटल क्या पांच सौ पैंसठ रियासतें थी, तो क्या पांच सौ पैंसठ देश बन सकते हैं? इतनी पांच सौ पैंसठ देश हो तो फिर भारत एक यूनियन कैसे होगा? तो इसलिए ये इनको एकीकृत करने का जिम्मा सौंपा गया किसे? सरदार वल्लभ भाई पटेल को। सरदार वल्लभ भाई पटेल बहुत ही मतलब जबरदस्त, और इस चीज के लिए यदि पटेल साहब नहीं होते तो शायद आज हम जो भारत का रूप देख रहे हैं वो नहीं देख पाते। सरदार वल्लभ भाई पटेल को इसीलिए लोह पुरुष भी कहा जाता है और भारत का बिस्मार्क भी कहा जाता है, एकीकरण किया इसलिए। तो यहाँ पे पहले क्या ये समझना है आपको कि यहाँ पे इन सबके एकीकरण के लिए रियासती विभाग का गठन किया गया, ठीक है। रियासती विभाग का, या आप कह सकते हो रियासती सचि-, सचिवालय का गठन किया गया, जो मैं अगली स्लाइड पे आपको बताऊंगा। इस समय राजस्थान की स्थिति क्या थी कि राजस्थान की स्थिति ये थी कि यहाँ पे जो कुल रियासतें थी उनकी संख्या कितनी थी? उन्नीस रियासतें। कुल रियासतें कितनी थी? उन्नीस। और कुल ठिकाने पूछे जाए तो तीन ठिकाने थे, ठीक है, तीन ठिकाने थे। और ठिकाने कैसे याद रखोगे आप? ठिकाने इस नाम से याद रखना, नकुल, ठीक है। ठिकाने कैसे याद रखोगे? नकुल नाम याद रखना। अब नकुल से क्या होगा, यहां एक ठिकाना था जिसका नाम था नीमराना, ठीक है, अलवर के अंदर। एक ठिकाना था जिसका नाम था कुशलगढ़, कुशलगढ़ बांसवाड़ा के अंदर। और एक ठिकाना था जिसका नाम था लावा, टोंक के अंदर, ठीक है। ये तीन थे ठिकाने, उन्नीस थी रियासतें और एक था केंद्र शासित प्रदेश जो था अजमेर मेरवाड़ा, अजमेर मेरवाड़ा, जो सीधा ही केंद्र से संचालित होता, केंद्र शासित प्रदेश, चीफ शिप कह देते थे जिसे। ये थी राजस्थान की स्थिति। अब ये उन्नीस रियासतें थी, इनको एक करना था, तो इसके लिए जो है एकीकरण की प्रक्रिया चलती है। वैसे मैं पहले भी एकीकरण पढ़ा चुका हूं, लेकिन यहाँ पर फिर से बेसिक से ही चल रहा हूं ताकि एक एक चीज जिसके क्लियर नहीं थी उनके भी क्लियर हो जाए। आगे बढ़ते हैं अपन। इन सबके लिए क्या किया गया, रियासती विभाग का गठन किया गया, या आप कह सकते हो रियासती सचिवालय कह सकते हो। क्या कह सकते हो? सचिवालय, सचिवालय का गठन किया गया। अब ये डेट पूछ लेना तो ध्यान रखना पांच जुलाई, पांच जुलाई उन्नीस सौ सैंतालीस, नाइनटीन फोर्टी सेवन। इसके अध्यक्ष किसे बनाए, किसे बनाएंगे? सरदार वल्लभ भाई पटेल को। तो अध्यक्ष किसे बनाएंगे?
वल्लभ भाई पटेल। और इनके राइट हैंड बने ये व्यक्ति जिन्हें आप देख पा रहे हो, इन्हें कहते हैं वीपी मेनन। भाई कई जगह दिमाग जो है सरदार पटेल साहब का चलता, कई जगह वीपी मेनन का। पटेल साहब कहते था वीपी मेनन ने, मतलब कहीं भी कोई आ, किसी को अपने अधीन करना है, जैसे कि आ, इनको हैदराबाद में, जूनागढ़ में, जम्मू कश्मीर में यहाँ पे समस्या हुई थी, वीपी मेनन साहब को भगाते जाइए आप, और वहां पे फिर वो उस तरीके से काम करते कि उनको साम दाम दंड भेद कैसे भी, इनकी नीति ये थी साम दाम दंड भेद कैसे भी करके मिलना तो है भारत के अंदर, ठीक है, ये नीति थी। नहीं तो जोधपुर के महाराजा हनुमंत सिंह जी खुद जाते थे कि मैं पाकिस्तान में मिल जाऊं, एक खोपड़ो खराब है कि पाकिस्तान वाला धन मतलब कदर ही नहीं करे, की नहीं हुए थे पाकिस्तान में मिल जाओ, लारे राजस्थान वाला रखी है, राजस्थान वाला के घुमा दे जो थे पाकिस्तान में जाए मिलो, ऐसे मतलब इनके ऊपर दबाव डाले जाते थे कई तरह के। हनुमंत सिंह जी पे भी कई तरह के दबाव, अलग अलग तरीके से दबाव डाले थे, तब जाकर ये यहाँ पे मिलने को राजी हुए थे, ठीक है। तो ये वीपी मेनन और ये चीजें याद रखना। अब देखो, अब देखो यहाँ पे ये कुछ चीजें जो आपको फैक्ट सीधे याद रखने कि राजस्थान की सबसे प्राचीन रियासत कौन सी थी। तो सबसे प्राचीन की बात करें, यदि अपने दिमाग मतलब थोड़ा सा भी आप सोचोगे ना, तो सबसे प्राचीन वंश की दिमाग में ले आया करो कि इनकी छवि इतनी जबरदस्त है। तो सबसे प्राचीन रियासत जो थी वो थी मेवाड़। कौन सी थी? मेवाड़। सबसे नवीन रियासत जिसका गठन ही सबसे बाद में हुआ, वो सबसे नवीन रियासत कौन सी? झालावाड़। अच्छा, कैसे याद रखोगे कभी ये, वैसे 1848 के अंदर, ठीक है, इसका गठन ही 1848 में, क्या झालावाड़ ही सबसे नवीन है या सबसे बाद में झालावाड़ ही गठित हुआ, मतलब रियासत बनी, ये कैसे याद रखोगे? तो क्या ऐसे याद रखना कि, कि किसी समय जो है रियासतों का गठन हो रहा था तो ये झालावाड़ जो है कहीं झाले ही ले रहा था, ठीक है, झालावाड़ कटी झाला ले तो लारे रह गो, और बिंगे बाद में 1848 में पहुंचे जन बनाए कि भैया तू कट झाला ले तो लारे तन रियासत बनानी नहीं, पर इन 1838 के मायने रियासत बनाई, ठीक है। तो झालावाड़ 1838 के अंदर सबसे नवीन रियासत के अंदर है। सबसे बड़ी रियासत, अब सबसे बड़ी रियासत में ट्विस्ट है, ट्विस्ट यह है कि एक तो आएगी क्षेत्रफल के आधार पर और एक आएगी जनसंख्या के आधार पर सबसे नवीन रियासत, ठीक है। क्षेत्रफल के आधार पर यदि पूछी जाएगी तो जोधपुर, यानी कि आप जोधपुर को क्या कह सकते हैं, मारवाड़। और जनसंख्या के आधार पर पूछी जाए तो जयपुर। अब देखो अभी भी अपने राजधानी है जयपुर, तो जनसंख्या के आधार पर जयपुर। अच्छा, सबसे छोटी रियासत पूछे तब ध्यान रखना शाहपुरा।
शाहपुरा। क्षेत्रफल की दृष्टि से भी और जनसंख्या की दृष्टि से भी शाहपुरा। तो ये सीधी सीधी याद रखनी है। एकमात्र मुस्लिम रियासत पूछे तो ध्यान रखना टोंक, ठीक है, ये तो याद रही जाती है टोंक, तो मुस्लिम रियासत टोंक है। तो ये चीजें आप लोगों को, अच्छा शाहपुरा और किशनगढ़ ऐसी दो रियासतें थी जिनको तोपों की सलामी नहीं दी जाती थी, ये आप लिख लेना, मैंने बोल के बता दिया आपको। ये रियासतों से संबंधित, तत्कालीन रियासतों से संबंधित प्रश्न है, ठीक है। अच्छा, एक स्टूडेंट कहो गुरुजी बैच पाछो शुरू करो, अच्छी बात है, लेकिन थे स्क्रीनशॉट लेने देने रो ध्यान रखना है, ठीक है। तो याद आ गया तो मैं दे देता हूं स्क्रीनशॉट लेने का समय ले लीजिए, और याद नहीं आया नहीं तो की नहीं पीडीएफ दे दा थान, भले बारह घंटे बाद भी मिली लेकिन टेलीग्राम में पीडीएफ थान मिल जाएगी, ठीक है। थोड़ा थे भी एडजस्ट कर लिया करो रे, सब चीजें गुरुजी एडजस्ट करें, ठीक है। पढ़ाओ भी आप, नियमितता भी आप रखो, सारी चीजें आप करो। हम तो बेताज बादशाह हैं, हम तो हमारी मर्जी से चलेंगे, ऐसे थोड़ी चलता है, ऐसा थोड़ी होता है। चलिए आगे बढ़ते हैं। आगे बढ़े उससे पहले एक चीज बताऊं कि देखो पढ़ने के दो पैटर्न होते हैं, मैं दो पैटर्न फॉलो करता हूं, स्टूडेंट के भी अलग-अलग पैटर्न होते हैं। एक चीज मेरी जो रहती है वो है कि मैं उन्हें याद करवा दूं, और कंफ्यूजन, क्योंकि एकीकरण जैसा टॉपिक, प्रजामंडल जैसे टॉपिक, ऐसे टॉपिक है कि एग्जाम के अंदर जब प्रश्न सामने आता है ना तो वास्तव में हालत खराब होती है, पसीने छूटते हैं, उस समय एक उत्तर याद नहीं आता है। तो इसके दो तरीके, एक तो क्या है कि सीधा याद करो कि जैसे दे रखा है वैसे दिमाग में रख दो, ठीक है, बैंकिंग मॉडल से। एक प्रोग्रामिंग मॉडल है जिसमें आप एफर्ट लगाओ, तो ये प्रोग्रामिंग मॉडल है जिसमें ट्रिक्स वगैरह दी जाती है। अब कुछ एक के समस्या होती है, ज्यादातर के नहीं, कुछ एक गुरुजी मानता ट्रिका याद कौन है, तो मैं बताऊं ट्रिका याद कौन है तो की बात नहीं है, जो ट्रिक में से निकलेगा कंक्लूजन वो याद करो, सीधा सीधा डायरेक्ट याद करो, ट्रिक याद ही मत करो, नहीं होती तो। हमें जो है सब स्टूडेंट के लिए देख कर देना पड़ता है कि जिसे ट्रिक याद होती है वो ट्रिक से याद करो, जिसे डायरेक्ट होता है, अरे डायरेक्ट होने वाले को तो कहने की क्या जरूरत, डायरेक्ट याद कर दो ना, कोई ट्रिक कोई हर रस्तो रोके कि तू मैं तन याद नहीं होने दूं। ये सुविधाएं हैं, सुविधाओं का फायदा कैसे उठाना वो आप लोगों को देखना है, ठीक है। अरे रे गुरुजी ने मत गया करो, गुरुजी मानियो याद करो, मैं मैं आ जाऊं तेरी जगह परीक्षा मैं दे दूं, ठीक है, तू घरे नेचो धार बैठ जा। ध्यान दो इधर, राजस्थान का एकीकरण कितने चरणों में हुआ? सात फेरों के सातों वचन प्यारी दुल्हनिया भूल न जाना, ठीक है। समय कितना लगा? टोटल समय कितना लगा? आठ वर्ष और सात दूनी चौदह, ठीक है, सात माह और चौदह दिन। आठ वर्ष सात माह चौदह दिन का समय लगा है राजस्थान के एकीकरण को पूरा होने में। आई बात समझ में? नहीं आई तो भी पाछी देख लियो, ठीक है, इनके समझने लायक है नहीं, बराबर समझ में आ जाए। अब चलते हैं अपन आगे। अच्छा ये बॉक्स किस लिए है? तो ये तो मजे के लिए है, इसमें तो मजा होगा। अब देखो राजस्थान के एकीकरण के चरण याद कैसे करने हैं, याद करो बढ़िया। देखो जैसे किसी का फोन नंबर याद कर रहे हो, ठीक है, कैसे, थोड़ी सी पेन बड़ी कर लेता हूं, है ना, तो बढ़िया लिखने में भी आसानी होगी, दिखने में भी आसानी होगी। अठारह पच्चीस अठारह तीस का आधा पंद्रह छब्बीस एक एक दो तीन चार पांच छह और सात, ठीक है, अठारह पच्चीस अठारह तीस का आधा पंद्रह छब्बीस एक, इस तरीके से आपको याद करने हैं। अब देखो, अब महीने कैसे याद करें, मामा, ठीक है, दो बार तो मामा, मामा अम्मी जान, तो अपन अमामी जान कर देते, अमामी, मी में आ जाएगा मई, ठीक है, अमामी जान, ठीक है, ऐसे बोला क्या है मैंने, मामा अम्मी जान, और लिखा क्या है, मामा अमामई जान, ये है तरीका, ठीक है। अब क्या है, तीन बार लिखो अड़तालीस, उन्नीस सबके आगे लगाना है, ठीक है, 1948, तीन बार अड़तालीस, forty eight, forty eight, forty eight, दो बार उनपचास, फोर्टी नाइन, फोर्टी नाइन, एक बार पचास और एक बार छप्पन इंच का सीना, ठीक है। अब आपके आ गई डेट। अब आपके कुछ भी नहीं है। यदि पूछे कि पहला चरण, ये क्या है, पहला चरण, यदि आपको पूछते हैं ये क्या पहला चरण, कि पहले चरण का कब हुआ, तो 18 मार्च 1948। फिर पूछे दूसरा चरण कब है, 25 मार्च 1948। फिर पूछे कि तीसरा चरण कब है, 18 अप्रैल 1948। फिर पूछे चौथा चरण कब है, 30 मार्च उन्नीस सौ उनपचास, ठीक है। फिर पूछे कि पांचवा चरण कब है, तो 15 मई उन्नीस सौ उनपचास। पूछे कि छठा चरण कब है, 26 जनवरी 1950। पूछे कि सातवां और अंतिम चरण कब है, तो 1 नवंबर 1956, 1 नवंबर 1956। अब इसकी डेट आप यहां पे लिख सकते हो, ठीक है। ले स्क्रीनशॉट ले लियो। इस तरीके से बहुत आसान हो जाता है। क्या है, किसी के फोन नंबर ही तो याद किए, जैसे अठारह पच्चीस अठारह तीस का आधा पंद्रह छब्बीस एक, बस मामा अम्मी जान, फिर ये लिखोगे अपने आप दिमाग में आ जाएगा। इतना थोड़ा तो पढ़ते भी हो ना, इतना दिमाग जब फर्स्ट ग्रेड देने जा रहे हो तो थोड़ा तो आप भी पढ़ते ही हो ना, तो ये तो दिमाग चल ही जाएगा। फिर अड़तालीस तीन बार, उनपचास दो बार, पचास एक बार, छप्पन एक बार, ठीक है।
याद रह जाए नहीं? अरे याद रखने के लिए तो है। ठीक, अब चलें आगे। अब रही बात, अब आपको है ना क्रम ध्यान रखना है। मैं जो भी बताऊंगा उसमें क्रम नंबर वाइज एक दो तीन चार पांच छह सात, एक दो तीन चार पांच छह सात, उसके अनुसार सेट करते जाना है। कहीं एक प्रश्न भी गलत होने का कोई चांस नहीं, एक भी प्रश्न गलत नहीं होगा। आओ राजधानी बनाए, ठीक है, राजधानी, राजधानी के लिए लिखो अलका उदय, अलका और उदय की, ठीक है, अलका उदय की चार बार जय, चार बार जय, अलका उदय की चार बार जय। अलका और उदय कौन है? वही कोई धनी लुगाई अपार के करना, ठीक है, अपार खाली याद करनी है। अलका उदय की चार बार जय। सबसे पहले यहां से आप ले लो अलवर, पहले चरण की राजधानी अलवर। फिर यहां से ले लो आप कोटा, फिर यहां से ले लो आप उदयपुर, उदयपुर, फिर यहां से चार बार जय यानी कि जयपुर है, ठीक है। तो पहले के तीन चरण में तो ये हो गई, और चार बार पीछे के चार चरण है उनमें जयपुर रहनी है। अलका उदय की चार बार जय बोलनी है, एक बार में अलका उदय राजी कौन है? पहले चरण की, दूसरे चरण की, तीसरे की, और बाकी के पीछे बचे चौथा, पांचवा, छठा, सातवां, इन सभी में जयपुर, बाद में सबकी जय बोलानी है बस। इस तरीके से ये आपके हो गई, कांटा निकल गया। आ जाओ आप राज प्रमुखों पे, राज प्रमुख आ गए, ठीक है। राज प्रमुख भी टाइम घना मतलब मैं ना होलसेल कह जिको, ठीक है। अब राज प्रमुख, राज प्रमुख में क्या आएगा? उदय भी भोपा, क्या उदय को भी भोपे के पास ले जाओ तब ये मानेगा, ठीक है। उदय भी भोपा मान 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 मान, किन गणों मनाना है तो बार बार बोलना पड़े, मान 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 मान, या चार बार, ठीक है। उदय भी भोपा मान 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 मान, अरे मान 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 मान, क्या मान जाए मान जाए, ठीक है। सबसे पहले देखो उदय भान सिंह, उदय भान सिंह कहां के थे? धौलपुर। अब ये क्यों थे, तेज सिंह जी क्यों नहीं थे, ये मैं मत्स्य संघ वाले में बताऊंगा आपको अच्छे से, ठीक है। उदय भान सिंह धौलपुर। यहां से आएंगे भीम सिंह कोटा, भीम सिंह कोटा। यहां से भोपाल सिंह उदयपुर वाले, भोपाल सिंह उदयपुर। और यहां से मान सिंह जी जयपुर, मान सिंह जयपुर। बाकी डिटेल अपन अंदर जब चरण के अंदर चलेंगे तब। ये ऊपरी प्रश्न है और 60 से 70 परसेंट प्रश्न यहीं से पूछे जाते हैं जो सीधे सीधे सही करने होते हैं और ये अपने कहीं ना कहीं किसी ना किसी कंफ्यूजन के चक्कर में गलत हो जाता है। तो अपन यहाँ से क्या कर रहे हैं, अपन यहाँ से ये मेक श्योर कर रहे हैं कि अपना प्रश्न जो है वो एग्जाम हॉल में किसी भी कंफ्यूजन के कारण गलत नहीं होगा, ठीक है। अभी एफर्ट लगेगा आप लोगों का, कोई नहीं है। ये ट्रिक इतनी आसान है कि मेरे आधे से ऊपर जितने स्टूडेंट है ना GGD, उनको मुख जबानी याद है ये सारी, और मजाल है कि उनका एक प्रश्न भी गलत हो जाए इसमें से। कंफ्यूजन के नाम पे प्रश्न गलत नहीं होना चाहिए, ठीक है। और याद नहीं रहे, डायरेक्ट ट्रिक याद नहीं रहती, डायरेक्ट याद करो कि पहले ये, दूसरा ये, तीसरा ये, बस दोनों ऑप्शन है। याद करने के तरीके मैंने दोनों बताए, ट्रिक लेना स्क्रीनशॉट तो ले लो, दोनों ऑप्शन बताएं, आपको कैसे याद रखना है वो आपको बताएं, ठीक है। चलिए अब आते हैं उद्घाटनकर्ता। हर चरण का कोई ना कोई, जैसे कि स्टार्ट स्टार्ट में थे उद्घाटनकर्ता, चार चरणों के याद रखने हैं, ठीक है। उद्घाटनकर्ता चार चरणों के क्या याद रखना है? जीजी का नेहरू सरदार, जीजी का नेहरू सरदार, ये उद्घाटनकर्ता के आपको नाम याद रखने हैं। अब यहां जहां पे जी आया है ना, वो क्या है? भगवान है, गॉड, जी यानी गॉड, ठीक है। तो गॉडगिल, नरहरि विष्णु गॉडगिल, एनवी गॉडगिल, ठीक है। यहां पे भी गॉडगिल, पहले दो चरणों के उद्घाटनकर्ता एनवी गॉडगिल थे। फिर नेहरू जी, अब नेहरू जी उनके बताने का काम ही नहीं है, जवाहरलाल नेहरू, और यहां पे भी वल्लभ भाई पटेल, ठीक है। अब आए बात राजस्थान के एकीकरण के प्रधानमंत्री। प्रधानमंत्री कौन कौन थे? देखो डायरेक्ट ही सारी चीजें, सारे चरण एक एक साथ में आपको याद हो रहे हैं। फिर मैं आपको मैप पर भी लेके जाऊंगा, फिर मैं आपको डिटेल में भी लेके जाऊंगा। अभी तो अपन ने शुरू किया है, जल्दबाजी किस चीज की है। अब बात करें अपन राजस्थान के प्रधानमंत्री की। प्रधानमंत्री में क्या करना है? शोभा, प्रधानमंत्री शोभा बढ़ाते, शोभा, गोकू, माणी, हीरा। हीरा क्या आपको क्या चाहिए? हीरा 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 हीरा, क्या चाहिए? हीरा हीरा हीरा, हीरे ज्यादा चाहिए सभी को, दौलत शोहरत क्या करनी है। चलिए हीरा। अब पहले चरण के प्रधानमंत्री शोभाराम कुमावत, पहले चरण के प्रधानमंत्री शोभाराम कुमावत साहब। दूसरे चरण के गोकुल लाल असावा साहब, अच्छा वाह, कोई गोकुल भाई भट्ट मत कर दीजो रे कि गोकू आयो गोकुल भाई भट्ट करना। तीसरे चरण के आपके आ जाएंगे माणिक्य लाल वर्मा साहब, माणिक्य लाल वर्मा साहब। चौथे में हीरा लाल शास्त्री साहब, हीरा लाल शास्त्री। ओके, काम ही यहां पे तमाम है, हमें सारे चरण याद है। देखा पूछे तो सही हमें कोई प्रश्न, हम जीजीडीएन से हमें सब याद है, ठीक है। ले लो, अरे ले अब आ जाओ, ये चीजा तो याद होगी थान, ठीक है। सातों चरण, सात फेरों के सातों वचन होते हैं, मैंने सात चरणों के मतलब आपको सारे स्टेप याद करवा दिए, ठीक है ना। सब के कहां से पूछेंगे प्रश्न, पूछो देखा राजधानी, राज प्रमुख, आप पूछो हमें है प्रधानमंत्री, कुछ भी पूछ के देखो, डेट वेट सब याद है हमें। अब आते हैं अपन अंदर डिटेल पे कि अब अब देखो एकीकरण की शुरुआत होती है। सबसे पहले जो है छोटी रियासतें, यहां से शुरुआत हुई, यानी कि सबसे पहले अपनी शुरुआत अल्फाबेट की कहां से होती है, एबीसीडी से होती है। तो अपन यहाँ पे भी शुरुआत कहां से करते हैं, यहाँ पे भी अपन शुरुआत एबीसीडी से करते हैं। अलवर, भरतपुर, करौली और धौलपुर। सबसे पहली शुरुआत कहां से हुई, एबीसीडी से हुई, ठीक है। अब ऐसे भी याद रख लेना कि दिल्ली के पास में कौन थे, अलवर, भरतपुर, ये एनसीआर क्षेत्र में थे। राजस्थान का नक्शा यदि ये है तो ये एकीकरण इस तरीके से चलेगा, ठीक है, इस तरीके से चलना है। अब कैसे वो मैं बताऊंगा। सबसे पहले ये ध्यान रखें कि अलवर वाला जो क्षेत्र है ना, अलवर भरतपुर, वो क्या कहलाता था, मेव, ठीक है, मेव, यानी कि यहां पे मेव मुस्लिम बाहुल्य था, ठीक है ना, मेव मुस्लिम। अब यहां पे अलवर में, अलवर के महाराज कौन थे, तेज सिंह जी। कौन थे, तेज सिंह जी। और इनके यहां पे सचिव था एन वी खरे। कौन था, खरे, खरे याद रख लेना। इन दोनों पर आरोप लगते हैं। आरोप किस बात पे लगते हैं, क्योंकि देखो विभाजन हुआ, विभाजन हुआ तो क्या हुआ, सांप्रदायिक दंगे हुए। सांप्रदायिक दंगे यानी कि हिंदू मुस्लिमों की लड़ाई हुई, ठीक है। अब जहां जहां पे ये हिंदू और मुस्लिम दोनों थे वहां पे सांप्रदायिक दंगे हुए। पूर्वोत्तर भारत में ज्यादा हुए थे, नोआखली क्षेत्र में महात्मा गांधी जी खुद भी वहां पे दंगे शांत करवाने गए हुए थे, ठीक है। अब यहाँ पे मेव मुसलमान थे ना, उन्होंने यहाँ पे भी, यहाँ पे भी सांप्रदायिक दंगे हो गए। सांप्रदायिक दंगे होने से इनकी एक मांग थी, इनकी मांग और थी, इनकी मांग क्या थी, मेवस्तान। क्या मांग थी कि हमारा एक अलग देश बनाओ जिसका नाम होगा मेवस्तान। इस बात की मांग को लेकर इन्होंने सांप्रदायिक दंगे किए। इन सांप्रदायिक दंगों को भड़काने का आरोप लगा तेज सिंह जी पे और खरे साहब पे।
इन दोनों पे आरोप लगा, इन दोनों के ऊपर कई तरह की जांचें भी चली। इसी दरमियान जो है महात्मा गांधी जी की हो गई 1948 के अंदर हत्या। उस हत्या के तार भी यहां से जोड़ दिए गए। इसमें कहा गया कि इनके हत्यारों को शरण यहाँ तेज सिंह जी ने दी और यहीं पे रणनीति बनी थी हत्या करने की वगैरह ही है। तो इनके ऊपर कई तरह की जांचें भी चली है उस समय, ठीक है, मुकदमे भी दर्ज हुए हैं, जांचें भी चली है। फिर इस दरमियान यहाँ पे जो है, क्योंकि यहाँ देखो सांप्रदायिक दंगे भड़क गए, इनको भारतीय संघ में मिलाना बहुत जरूरी था, इनको एकीकृत करना जरूरी था। तब यहाँ के जो है शासक जितने भी थे, अलवर, भरतपुर, धौलपुर, करौली, इनके यहाँ इनको बुलाया गया दिल्ली। दिल्ली बुलाया और फिर कहा कि आप लोगों को देखो वैसे भी इतनी कोई बड़ी रियासत है नहीं कि आप अपना स्वतंत्र अस्तित्व रख लोगे, आपको तो मिलना तो आखिर में किसी न किसी बड़ी रियासत में, तो क्यों ना आप लोगों का ही चारों का एक संघ बना दिया जाए। तो ये बात इनको भी पसंद आ गई, इन्होंने कहा कि हाँ साहब बाकी क्या कर सका, हम यूं भी दंगों में परेशान हैं। तो इनका संघ बना दिया गया चार रियासतों को जोड़कर, ठीक है। इतना आपको मैंने शॉर्ट में बताया, लेकिन स्टोरी आप लोगों को पता चल गई कि हाँ कैसे यहां से शुरुआत हुई, ठीक है। आप लोगों को जितना जानना है जीके के हिसाब से उससे ज्यादा ही बताया, तो ये थोड़ा सा स्टोरी ध्यान रखना। अब अपने दिमाग में आता है ना कि उदय भान सिंह धौलपुर इनको क्यों बनाया गया राज प्रमुख, आप पता नहीं आपके दिमाग में आता है कि नहीं आता, मेरे दिमाग में तो कई बार आया और इसीलिए मैंने इसको पढ़ा भी है और आप लोगों को भी बताऊंगा। क्योंकि तेज सिंह जी फंसे हुए थे किसमें, अलवर, राजधानी तो अलवर पहले चरण की, और राज प्रमुख उदय भान सिंह धौलपुर के। तो क्योंकि तेज सिंह जी पे मुकदमे चल रहे थे, यहाँ ये फंसे हुए थे, इसलिए इनको नहीं बना के किसको बनाया, अपने इनको क्या कहते रहे, उदय भान सिंह धौलपुर, ठीक है। अब बढ़े आगे, देखो यहाँ पे ये जो क्षेत्र है ये अलवर, भरतपुर, करौली और धौलपुर, राजस्थान के नक्शे को देखोगे तो ये क्षेत्र और यही क्षेत्र है ये वाला, ठीक है। इसका एकीकरण सबसे पहले होता है और नाम क्या रखते हैं, मत्स्य संघ। नाम क्या रखते हैं, मत्स्य संघ। ये नाम किसने सुझाया, के एम मुंशी ने। किस आधार पे कि भाई महाभारत कालीन, महाभारत काल में भी विराटनगर वगैरह जैसे यहाँ पे मत्स्य संघ की राजधानी, तो इसलिए इसको मत्स्य संघ नाम दे दिया गया, ठीक है, महाभारत के आधार पे दिया गया, ये याद रख लेना। अब बात करते हैं अपन आगे। अब देखो कि स्थापना, अब याद करो स्थापना पूछे तो 18 25 18 30 का आधा 15, ठीक है ना। फिर क्या था मामा अम्मी जान, तो मार्च, फिर क्या था 1948 था, तो ये तो एक तो हो गया। शामिल क्या था एबीसीडी, ट्रिक लिखी थी ना अभी, तो आप यहां पे सीधा ही लिख दो अलवर, बी से भरतपुर, सी से करौली। अब यूं मत कह दो कि सर के से होता है करौली, ए बी सी करौली और धौलपुर, जाट रियासतें थी भरतपुर और धौलपुर। अब यहाँ पे एक और पंगा हुआ, जब इनका उद्घाटन कर रहे थे ना, तो इनका उद्घाटन वैसे 17 मार्च को हुआ है, लेकिन अस्तित्व में यानी कि काम शुरू 18 मार्च से किया, इसलिए कहीं आपको 17 मार्च दिखता है, कहीं 18 मार्च। उद्घाटन हुआ 17 मार्च को, लेकिन वहां पे भी पंगा हुआ, दो घंटे लेट उद्घाटन हुआ। कारण क्या है कि ये ये है ना एनवी गाडगिल, यहाँ पे अभी मैंने लिखा नहीं, एनवी गाडगिल ये थे उस समय खनिज और विद्युत आपूर्ति मंत्री थे, ठीक है, इनको बुलाया गया उद्घाटन करने, लेकिन पंगा ये हुआ कि भरतपुर महाराज के भाई थे मान सिंह जी और जाटों के नेता आप लोगों को पता ही है देशराज जी, इन्होंने पंगा कर दिया और ये हथियार वथियार लेके अंदर घुस गए। इन्होंने कहा कि ये तो जाट शक्ति के विरुद्ध ये काम कर रहे हैं सारा ही, और ऐसे नारे भी दिए यहाँ, और इन्होंने पंगे किए, छुपा छुपू के हथियार लेके अंदर घुस गए। फिर बाद में इनको समझा बुझा के देश राज्य से मीटिंग करके समझा बुझा के शांत किया। इन्होंने कहा हमारा एक प्रतिनिधि मंडल अंदर शामिल करो, फिर शामिल किया, इनकी मांगे मानी, तब जाकर ये शांत हुए। ऐसे हंगामे में दो घंटे निकल गए और फिर दो घंटे लेट हुआ। काम शुरू किया अठारह मार्च से, इसलिए अठारह मार्च अपन पढ़ते हैं, ठीक है। क्षेत्रफल, इसका जो क्षेत्रफल था ये इनको मिलाकर वो था बारह हजार वर्ग किलोमीटर, बारह हजार वर्ग किलोमीटर। यदि जनसंख्या की बात करें यहां पे कि यहां पे जनसंख्या कितनी थी, तो जनसंख्या थी 18.38 लाख इनकी सबकी मिलाकर, ठीक है ना। राजधानी किसको बनाया? अलवर को। राजप्रमुख किसको बनाया? उदय भान सिंह धौलपुर, उदय भान सिंह धौलपुर को। प्रधानमंत्री कौन थे? सारा का सारा देखो ट्रिक से याद आएगा, शोभा राम कुमावत। और उपराज प्रमुख किसको बनाया गया ये ध्यान रखना, गणेश जी को बनाया है, गणेश पाल करौली, गणेश पाल करौली। उद्घाटनकर्ता कौन थे? तो आपको अब भी आगे बताया था एनवी गाडगिल, एनवी गाडगिल। वार्षिक आय कितनी थी? एक सौ चौरासी लाख रुपये, ठीक है। इस तरीके से आपको ये सारी चीजें याद रखनी है मत्स्य संघ से संबंधित। अब मत्स्य संघ कैसे अस्तित्व में आया? अच्छा, इनको जब वहां दिल्ली बुलाया था ना, तब इनको कहा भी था कि याद रखना ये संघ अलग बना दिया, इसका मतलब ये नहीं कि आप अलग देश हो गए। आपको कभी भी बड़े यानी कि या तो राजस्थान यूनियन, राजस्थान संघ या उत्तर प्रदेश, दोनों के अंदर मिलाया जा सकता है, क्योंकि सीमावर्ती थे। उत्तर प्रदेश में भी मिलाया जा सकता है, राजस्थान में भी मिलाया जा सकता है, तो सबने एग्री किया, कोई बात नहीं, मिल लेंगे, ठीक है। तो ये चीज यहां से आप लोगों को ध्यान रखनी थी। समझ में आ गई बात? ठीक है। इस तरीके से ये है आपके चीजें जो एग्जाम में पूछी जाती है। इसमें से एक भी प्रश्न बाहर जाना नहीं है, और इसमें से बाहर गया ना वो सभी के लिए बाहर है। <coughs> इससे ज्यादा और इससे व्यवस्थित न तो कोई स्टूडेंट पढ़ सकता है, और पढ़ भी लेगा तो इतना याद नहीं रहता, क्योंकि सिलेबस और बहुत कुछ है, सब्जेक्ट भी पढ़ने पड़ते हैं और फिर कमांड करनी पड़ती है। तो निश्चिंत रहो, ये व्यवस्थित तरीके से याद रख लिया, ये तो याद करवाई दिया मैंने आपको, ठीक है। तो आपके पौ बारह पच्चीस आज की क्लास यहीं पे। अब बताना जरूर कि ये क्लास लगी कैसी, और फिर से क्लास शुरू हो गई तो खुशियां शेयर तो करनी पड़ेगी ना। तो आप लोग अपनी जिम्मेदारी बहुत अच्छी तरीके से समझते हो, मैंने मेरी जिम्मेदारी पूरी की, आप लोगों को आपकी करनी है। साथ साथ में आप लोगों को जो नाम मात्र के शुल्क में अभ्यास सीरीज उपलब्ध करवा रखी है, GGD ऐप पर जाओ और साथ में जैसे ये टॉपिक पूरा होता है साथ साथ ये अपनी कैसी अभ्यास सीरीज है जो हाथों हाथ साथ में अभ्यास करना है। ये मत सोचना कि क्या पता सर को फायदा होगा, बिल्कुल ही नहीं, क्योंकि ये आप लोगों के लिए है। ये इसीलिए टॉपिक वाइज दिया है कि इसको पढ़ लिया, इसको करो अभ्यास कि कहां कमी है अभी, उसको हाथों हाथ सुधारो। यदि सही रणनीति को फॉलो करोगे तो निश्चित रूप से सफलता पाओगे। स्क्रीनशॉट चेक करना जितने भी सिलेक्शन हुए हैं कि सर आपके ये चीज, ये एफर्ट, ये एफर्ट बहुत फायदेमंद रहे, तो देखो फॉलो करना आप लोगों का काम है, बताना हमारा काम है, ठीक है ना। तो ये चीज इस तरीके से है। बाकी टेलीग्राम से नहीं जुड़े हो तो जुड़ जाना, क्यों? क्योंकि GGD फैक्ट आपको वहां पे हर रोज सुबह दिए जाते हैं। जो नहीं जुड़े हुए वो जुड़ो और फिर देखो कि ये GGD फैक्ट क्या करिश्मा है, ये अलादीन का चिराग है जो GGD फैक्ट के नाम से आपको मिलता है, ठीक है, और रोज मिलता है। तो बढ़िया, टेलीग्राम से जरूर जुड़ जाओ, हर अपडेट वहां पे दी जाती है। और अब सोमवार से गुरुवार आप लोगों के ये क्लासेस नियमित रहेगी, चिंता बिल्कुल ही नहीं करनी है, मौज करना है और राज करना है, ठीक है। मिलते हैं अगले वीडियो में, अगली क्लास में, तब तक के लिए राम राम, जय हिंद।